Hello everyone, welcome to Cook Easy And Delicious. Cook easy and delicious में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ Choclate टॉपिंग ideas. घर पर आप बहुत ही बढ़िया बढ़िया Design कैसे बना सकते हैं chocolate के साथ, और इन्हें बनाना बहुत ही आसान है और बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव होते हैं ये डिज़ाइंस। तो आइए बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर 100 ग्राम डार्क chocolate लिया है। आप चाहें तो मिल्क कंपाउंड भी यूज़ कर सकते हैं। एक पैन में हम यहाँ पर पानी को गर्म होने के लिए रख देंगे। पानी में अच्छे से उबाल आने देंगे। जैसे ही पानी हमारा बहुत अच्छे से गर्म हो जाएगा, गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और बाउल को उसके ऊपर रख देंगे। ध्यान रखना है कि पानी बाउल से टच ना हो और पेशेंस के साथ इसे क्या करना है, हमें मेल्ट करना है। जब ये कम्प्लीटली मेल्ट हो जाएगी हमारी chocolate, तो हम क्या करेंगे, मैंने यहाँ पर कुछ पत्ते लिए हैं, पत्तों को अच्छे से वॉश करके सुखा लिया था। अब एक ब्रश की मदद से हम क्या करेंगे, chocolate को उसके ऊपर अच्छे से स्प्रेड कर देंगे। आपने इसकी थिन लेयर नहीं बनानी, अच्छे से थिक सा इसको अप्लाई करना है ताकि इसे रिमूव करते वक्त कोई दिक्कत ना हो। देखिए, ब्रश की मदद से आप पूरा Design chocolate से लीफ के ऊपर बना सकते हैं और ये बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव लगता है, बहुत ही आसान है इसे बनाना। तो आप भी इस वीडियो को देखें और वीडियो को लाइक करें और वीडियो अच्छी लगे तो शेयर करें और सब्सक्राइब करें अगर मेरे चैनल पर नए हों तो। देखिए, इसी तरीके से मैं क्या करूँगी, सारी पत्तियों के ऊपर chocolate को अप्लाई कर दूँगी और इन्हें ड्राई होने के लिए रख देंगे। ये था मेरा पहला Design जो मैंने पत्तियों से बनाया है। सेकंड हम क्या करेंगे, एक ओ एच पी शीट लेंगे, उस पर मैंने मिल्क chocolate को क्या किया है, मेल्ट करके स्प्रेड कर देंगे अच्छे से। बहुत ही आसान आइडियाज़ हैं और बहुत ही अट्रैक्टिव हैं, तो प्लीज़ ज़रूर ट्राई करें आप भी। अच्छे से स्प्रेड करने के बाद हमने क्या करना है, इसको थोड़ा सेमी सेट होने देंगे और फिर इसके ऊपर से थोड़ी डार्क chocolate क्या करेंगे, इसके ऊपर ऐसे आपने हल्के हल्के से छिड़कना है ताकि मार्बल टेक्सचर आपको मिल जाए। उसके बाद हम लेंगे एक डार्क chocolate, O H P sheet पर उसे भी फैला लेंगे और स्पैचुला की मदद से अच्छे से आप फैला लीजिए या कोई फ्लैट सरफेस पे आप इसे अच्छे से कर लें। ओ एच पी शीट का फ़ायदा ये होता है कि इससे अच्छे से रिमूव हो जाती है chocolate और कोई दिक्कत नहीं आती। इसी तरीके से जैसे आपको Design चाहिए, ब्लैक के ऊपर वाइट, वाइट के ऊपर ब्लैक, आप क्या कीजिए, स्प्रेड कीजिए और उसके ऊपर दूसरी chocolate से Design बना दीजिए। कोई भी मार्बल Design कर लीजिए या ऐसे ही chocolate से ऊपर से गार्निशिंग कर दीजिए। देखिए, बिल्कुल रफली रफली, कुछ भी फिनिशिंग नहीं करनी, बस सिर्फ रफली आपने क्या करना है, Design करना है। फिर इनको सेट होने के लिए छोड़ देंगे। सबसे पहले जो मैंने पत्तियाँ बनाई थी वो मैं आपको रिमूव करके दिखाती हूँ कितनी आसानी से रिमूव हो जाती हैं। ये देखिए, ऐसे करेंगे आराम से और ये इन्हें आप एयर टाइट बॉक्स में स्टोर करके रख सकते हैं। जब भी आपको Design करना हो आप क्या कर सकते हैं, इन्हें यूज़ कर सकते हैं। ये वाइट वाली chocolate है जिसे मैंने कटर से गोल गोल शेप में कट कर लिया। आप चाहें तो कोई भी शेप दे सकते हैं। ये ब्लैक वाले का था। देखिए कितने सुंदर डिज़ाइंस हमारे बनकर तैयार हो चुके हैं। I hope आप वीडियो आपके लिए सक्सेसफुल होगा। ये देखिए कितने सारे डिज़ाइंस मैंने यहाँ पर तैयार किए हैं। आप भी इसकी मदद से बहुत सारे डिज़ाइंस और बना सकते हैं। बहुत ही हेल्पफुल वीडियो है, तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। Thanks for watching this video.